नमस्कार, Bansal Vastu research and coaching centre में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर विपिन बंसल, वास्तु कंसल्टेंट। आज आपको मैं बताना चाहूँगा नॉर्थ फेसिंग प्लॉट के बारे में। आपका अपना नॉर्थ फेसिंग प्लॉट है या आप अपना घर बनाने के लिए नॉर्थ फेसिंग प्लॉट परचेज करना चाह रहे हैं तो आप नॉर्थ फेसिंग प्लॉट परचेज कर सकते हैं। Vastu shastra के अनुसार नॉर्थ फेसिंग प्लॉट बहुत अच्छा माना जाता है। नॉर्थ फेसिंग प्लॉट के अंदर बिल्डिंग हमें किस प्रकार से बनानी चाहिए, Vastu shastra के अनुसार जब आप कोई भी प्लॉट परचेज करते हैं और उसके अंदर अपना रहने के लिए घर बनाते हैं तो उसमें आपको जो घर बनाना चाहिए वो चारों तरफ से ओपन रख के घर बनाना चाहिए। उसमें आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। साउथ से नॉर्थ में ओपन एरिया ज़्यादा होना चाहिए और वेस्ट से ईस्ट में ओपन एरिया ज़्यादा होना चाहिए। बिल्डिंग आपकी बीच में बन जाएगी, वेस्ट में भी ओपन एरिया होगा, साउथ में भी ओपन एरिया होगा, ईस्ट में भी ओपन एरिया होगा और नॉर्थ में भी ओपन एरिया होगा। तो ऐसे में हमेशा ध्यान रखना है पानी का अंडरग्राउंड टैंक आपने कहाँ पर बनाना है या बोरवेल लगानी है तो कहाँ लगानी है। आपने सबसे पहले तो मेन गेट नॉर्थ ईस्ट में बनाना है। पानी का अंडरग्राउंड टैंक या सबमर्सिबल नॉर्थ सेंटर से नॉर्थ ईस्ट की ओर, यहाँ पर आपने पानी का अंडरग्राउंड टैंक या बोरवेल सबमर्सिबल लगाना है। ऐसे ही आप ईस्ट सेंटर से नॉर्थ ईस्ट की ओर, यहाँ पर भी आप पानी का अंडरग्राउंड टैंक बना सकते हैं और सबमर्सिबल लगा सकते हैं। घर के अंदर फर्श की ढलान सही होती है तो उस घर में रहने वाले सभी व्यक्ति खुशहाल रहते हैं। फर्श की ढलान कैसे होनी चाहिए? बनी बिल्डिंग की साउथ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट की ओर फर्श की ढलान होनी चाहिए, साउथ से नॉर्थ ईस्ट की ओर, और ऐसे ही वेस्ट से भी नॉर्थ ईस्ट की ओर फर्श की ढलान होनी चाहिए। अब हम बात करते हैं ओपन एरिया की। ओपन एरिया में साउथ वेस्ट से साउथ होते हुए साउथ ईस्ट की ओर फर्श की ढलान होनी चाहिए। ऐसे ही साउथ वेस्ट से वेस्ट होते हुए नॉर्थ वेस्ट की ओर फर्श की ढलान होनी चाहिए। फिर साउथ ईस्ट से नॉर्थ ईस्ट की ओर फर्श की ढलान होनी चाहिए और नॉर्थ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट की ओर फर्श की ढलान होनी चाहिए। यानी कि कुल मिला के साउथ वेस्ट से पानी बहता हुआ नॉर्थ ईस्ट की ओर आना ही चाहिए। यदि आप अपना घर बनाते समय फर्श की ढलान सही कर लेते हैं तो घर के अंदर हमेशा ही खुशहाली बनी रहेगी। जब हम फर्श की ढलान इस प्रकार से करते हैं तो पानी, बरसात का पानी साउथ वेस्ट से बहता हुआ नॉर्थ ईस्ट की ओर आना चाहिए और जब हम फर्श की धुलाई करते हैं तो वो भी साउथ वेस्ट से बहता हुआ नॉर्थ ईस्ट की ओर ही आना चाहिए। ऐसा होने पर घर के बच्चों का कैरियर भी अच्छा बनता है। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ बाउंड्री वॉल के बारे में। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर के अंदर बाउंड्री वॉल किस प्रकार से होनी चाहिए। जो हमारी साउथ की दीवार है, साउथ वेस्ट कॉर्नर से साउथ होते हुए साउथ ईस्ट कॉर्नर तक यह दीवार सबसे ऊंची होनी चाहिए और दीवार की जो मोटाई है वो 9 इंच की बजाय 14 इंच की या 18 इंच की होनी चाहिए। ऐसे ही जब आप वेस्ट की दीवार बनाते हैं तो साउथ वेस्ट कॉर्नर से वेस्ट होते हुए नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर तक ये दीवार भी आपकी साउथ की दीवार के बराबर ऊंची होनी चाहिए और दीवार की मोटाई भी साउथ की दीवार की मोटाई के बराबर ही होनी चाहिए। उसके बाद जो हमारी ईस्ट की दीवार है और नॉर्थ की दीवार है, ये दोनों दीवारें साउथ ईस्ट से ईस्ट होते हुए नॉर्थ ईस्ट तक और नॉर्थ वेस्ट से नॉर्थ होते हुए नॉर्थ ईस्ट तक, दोनों दीवारों की जो मोटाई है वो बराबर होनी चाहिए और जो ऊंचाई है वो भी बराबर होनी चाहिए। लेकिन ध्यान रखना है वेस्ट की दीवार और साउथ की दीवार हमेशा ऊंची रहनी चाहिए। किससे? नॉर्थ की दीवार से और ईस्ट की दीवार से। ईस्ट की दीवार की मोटाई और नॉर्थ की दीवार की मोटाई साउथ की और वेस्ट की दीवार की मोटाई से कम होनी चाहिए। उदाहरण के तौर पर जैसे आपने साउथ की दीवार और वेस्ट की दीवार 14 इंच की ली है, ऐसे ही नॉर्थ की दीवार और ईस्ट की दीवार आपने 9 इंच की बनानी है। आज मैंने आपको बताया नॉर्थ फेसिंग प्लॉट के अंदर घर बनाते समय हमें किन किन खास बातों का ध्यान रखना चाहिए। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको लगता है सही है तो आप अपना नया घर बनाते समय इन बातों का ज़रूर ध्यान रखें। आप मेरी Vastu से संबंधित और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर 500 प्लस वीडियो अपलोड की हुई है। आप मेरी वो सभी वीडियो देखकर भी अपनी समस्याओं का समाधान खुद कर सकते हैं। अलग-अलग विषयों पर मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई हुई है, जिसे आप देखकर, सुनकर, समझकर अपनी समस्याओं का समाधान खुद कर सकते हैं। आप अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आपका तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।